हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों को मालूम ही है कि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं rrc group D centre Mumbai के ज्वाइनिंग लेटर के बारे में कि सेंटर मुंबई का जो ज्वाइनिंग लेटर है वो कब तक आ सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे कि आगे की आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए हम इस वीडियो में आपको बता देते हैं कि आप लोगों का ज्वाइनिंग लेटर कब तक जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि सेंट्रल मुंबई का जो डीवी और एमई है वो कब तक चलने वाला है, तो यहाँ पर डीवी जो आपका चलेगा वो आपका 11 तारीख तक और जो एमई चलेगा वो आपका 12 तारीख को समाप्त हो जाएगा। यानी कि फ्रेंड्स, आप लोगों का 12 मार्च तक जो सेंट्रल मुंबई का सभी प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद केवल और केवल सेंट्रल मुंबई को आप लोगों की ज्वाइनिंग देना रहेगा। तो ज्वाइनिंग कब तक आपकी लोग की आ सकती है, इसके बारे में अगर हम लोग फ्रेंड्स बात करें तो आप लोगों का 20 से लेके फ्रेंड्स 20 मार्च से लेके 25 मार्च के बीच में आप लोगों का फर्स्ट पैनल जो है वो ज्वाइनिंग लेटर का जारी कर दिया जाएगा। जहां तक हम अनुमान यहां पर लगा सकते हैं कि 20 मार्च से 25 मार्च के बीच में आप लोगों का ज्वाइनिंग लेटर का फर्स्ट पैनल जारी कर दिया जाएगा। और फर्स्ट पैनल जारी करने के बाद आप लोगों का जो ज्वाइनिंग लेटर है वो आपका 1 अप्रैल से लेके 10 अप्रैल के बीच में आप तक पहुंच जाएगा। आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो 1 अप्रैल से लेके 10 अप्रैल तक आपके घर आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो पहुंच जाएगा। उसके पहुंचने के बाद कुछ जो प्रोसेस होता है वो आपको घर पे कंप्लीट करना होगा और उसके बाद आप लोगों का जो ज्वाइनिंग है वो मेरे, मेरे अनुसार फ्रेंड्स 20 अप्रैल तक आपकी जो ज्वाइनिंग है वो यहाँ पर आपको दे दी जाएगी। यानी कि 20 अप्रैल को आपका जो ज्वाइनिंग है वो सेंट्रल मुंबई में आपकी कंफर्म हो जाएगी और आप लोग 20 तारीख से वहाँ पर ड्यूटी जो है वो करने लगेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अभी लगभग आप लोगों को एक महीने से ज़्यादा का अभी इंतज़ार और करना होगा, क्योंकि ज्वाइनिंग लेटर घर पहुँचने के बाद भी कुछ प्रोसेस होता है जो कि आपको कंप्लीट करना होता है। वो सब कंप्लीट करने के बाद ही आप लोग ज्वाइनिंग ले पाते हैं। इसलिए फ्रेंड्स अभी कम से कम आप लोगों को एक महीने से ज़्यादा का समय लगने वाला है। तो आप लोग फ्रेंड्स थोड़ा इंतज़ार कीजिए और आप लोगों का ज्वाइनिंग लेटर आप तक पहुंच जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स जो मेरा अनुमान था वो मैंने आपको बता दिया है। अब फ्रेंड्स आप भी कमेंट करके बता सकते हैं कि आप लोग के हिसाब से ज्वाइनिंग लेटर कब तक आ सकता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही है। अब आपसे मिलते हैं हम अगले वीडियो में।